चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
तो दोस्तों आ गए हम एक और बार एक और नए वीडियो के साथ। हाँ, हालांकि इस बार थोड़ी सी वॉइस हमारी ठीक नहीं है, कोशिश ज़रूर करेंगे हमारी वॉइस आप तक प्रॉपर पहुंच पाए, अच्छे से आवाज़ निकालने की कोशिश करेंगे, हर बार करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि आप लोग अपने Google account का पासवर्ड यदि भूल जाते हो तो आप बिना पासवर्ड के कैसे login कर पाओगे, सिर्फ अपने फिंगरप्रिंट स्कैनर से या फिर अपने लॉक स्क्रीन पासवर्ड से या फिर फेस लॉक से या फिर पैटर्न से या फिर पिन से कैसे आप अपने Google account में login कर पाओगे, ये आज की इस वीडियो में हमने बताया है। और आपको सिर्फ ये वीडियो देखनी नहीं है तो एंड तक इस वीडियो को देखना है और एंड तक देख लेने के बाद एक काम आपको ज़रूर करना है। जो जो लोग यहाँ पर वीडियो में आए हैं सबको एक काम ज़रूर करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करना है, क्योंकि ये जानकारी हर एक Google account user तक पहुँचनी चाहिए। जिन लोगों के पास Google account है उन लोगों तक ये वीडियो जानी ही चाहिए, क्योंकि ये सबको ऑन करना है, सबको इस फीचर का यूज़ करना है। क्यों? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सिक्योर हो जाता है, बहुत ज़्यादा जो है आप लोगों की सिक्योरिटी बढ़ जाएगी इससे। आप लोग अगर पासवर्ड बार बार भूल जाते हो, पासवर्ड फॉरवर्ड करना पड़ता है, तो उसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप बस अपने फिंगरप्रिंट स्कैनर से आप login कर पाओगे अपने Google account में। या फिर आप कहीं भी भी अपने फ़ोन को यूज़ करते समय पासवर्ड मांगा जा रहा है, वहाँ पर भी फिंगरप्रिंट स्कैनर से login कर पाओगे। तो ये आज की इस वीडियो में हमने बताया है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और जो जनता की पावर हम हर बार बोलते हैं ना, आप लोगों में जो जनता है बहुत पावर है, व्यूअर्स में बहुत सारी पावर है, सब्सक्राइबर्स में बहुत सारी पावर है। तो नीचे जाके शेयर बटन पर क्लिक करें और जानकारी सब तक ज़रूर पहुंचा दे। Tech assistant for blind dot com पर विजिट ज़रूर करें। Telegram WhatsApp group about page में है, आप लोग जाके जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप बनाए गए तो वो भी वहाँ पे जाके जुड़ सकते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त Jitu Raj. चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। और हाँ, वॉइस थोड़ी सी ठीक नहीं है तो ध्यान ना दे, कंटेंट पर ध्यान दे। दोस्तों सबसे पहले हम लोग Google pass keys का एक ब्रीफ में फंडा जानेंगे क्या होता है। Google pass keys ये होता है कि आप Google pass keys की मदद से अपने फ़ोन में जब भी आप login करोगे तो वहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर से ही आप सीधे login कर पाओगे, पासवर्ड एंटर नहीं करना पड़ेगा। या फिर जहाँ जहाँ पर आपको आपके अकाउंट का पासवर्ड मांगा जाएगा उस पर्टिकुलर डिवाइस में, तो वहाँ पर आप अपने फिंगरप्रिंट स्कैनर से सीधे login कर सकते हो, पासवर्ड एंटर करने की बार बार आपको ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन ये चीज़ डिवाइस बेस्ड काम करेगी। मान लीजिए आप अगर कोई डिवाइस रेगुलरली यूज़ कर रहे हो तो उसी डिवाइस पर आपको ऑन करना है, लेकिन अगर आप किसी और डिवाइस में इसको login कर रहे हो कुछ टाइम के लिए तो वहाँ पर पास कीज़ एक्टिवेट नहीं करनी है और वहाँ पर ये काम भी नहीं करेगा। वहाँ पर आपको बाकायदा मैनुअली जो है पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे मेरे पास तीन डिवाइस है, तीनों भी डिवाइस में सेम ही अकाउंट login है, तो मैं किसी एक डिवाइस से अगर पास कीज बना देता हूँ तो वो तीनों डिवाइस पे काम करेगी, तीनों डिवाइस की पास कीज ये ऑटोमेटिकली जनरेट कर लेगा जो जो अकाउंट जो जो फ़ोन में ये फिलहाल के तौर पे login है। अब पास कीज कैसे जनरेट करनी है इसके लिए हम लोग देखेंगे। तो सेटिंग में जाना पड़ेगा हमें, सेटिंग में चलेंगे हम लोग।
Settings. Settings. Google.
सेटिंग में आने के बाद हमें गूगल में जाना पड़ेगा, गूगल में चलेंगे।
Google account. Google.
Google account में आने के बाद हमें जो है मैनेज अकाउंट में जाना पड़ेगा, मैनेज अकाउंट में चलेंगे हम लोग,
Google account. Google. Manage your Google account. Button.
इसमें चलेंगे।
Google account.
इसमें आने के बाद हमें सिक्योरिटी में जाना पड़ेगा, सिक्योरिटी में चलेंगे हम लोग।
Google account. Google account. Security. Six selected. 8 4 of 6.
सिक्योरिटी में आने के बाद आपको सारे ऑप्शंस मिलते हैं यहाँ पर, recovery phone, recovery mobile number और पास पास मतलब पासवर्ड कब आपने चेंज किया, टू स्टेप वेरिफिकेशन, सब ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पर आपको पास कीज़ का एक नया ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, वो हम देखेंगे।
Two step verification. Security. Passkeys. Start using passkeys.
Start using pass keys, ये आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे।
Chrome. 0%. Progress bar. Web view 0%. Passkeys.
क्रोम में ले जाकर खुलेगा, है ना।
Web view.
सिंपल आपको क्रोम में खुलने के बाद यहाँ पर आपको इसको स्वाइप करना आगे।
Google account. Help. Use passkeys. With passkeys you can now start using your passkeys.
देखिए ये बता रहा है start using your pass keys.
Heading 2. With passkeys you can now use your fingerprint, face or screen lock to verify that it's really you.
आप अपने फेस लॉक, फिंगरप्रिंट और इन सब चीज़ों से भी जो है अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हो।
Use passkeys.
यूज़ पास कीज़, इस पर क्लिक करेंगे हम लोग, और जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये इस फ़ोन के लिए, इस पर्टिकुलर फ़ोन के लिए जिस फ़ोन में अभी ये अकाउंट साइन इन है, इसके लिए ये पास कीज़ बना लेगा।
Button.
और अगर यही अकाउंट किसी और फ़ोन में भी साइन इन है तो उस फ़ोन की भी पास की ये बना लेगा, यानी कि उस पर्टिकुलर फ़ोन से भी आप ओपन कर पाओगे। लेकिन अगर आप किसी और डिवाइस में अगर इसको साइन इन करोगे इसके बाद, तो वहाँ पर आपको मैनुअली पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। आई होप आप सबको समझ गए होंगे। तो यूज़ पास की पर हम क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पास की जो है क्रिएट हो जाती है आपकी।
Passkeys. Learn more about this at Google support. Opens in a new tab. You can now use your passkeys to sign in.
ठीक है, इसने बता दिया you can now you can now use your pass keys.
Dialog. You can now use your passkeys to sign in. Heading 2. Next time you sign into Google on this device, you'll use your fingerprint, face or screen lock to verify that it's real.
ठीक है, तो इसने ये चीज़ें जो है आपको इजीली बता दी। यहाँ पर जो है आप इजीली जो है साइन इन कर सकते हो, मतलब यहाँ पर आपको इजीली जो है आपको सारी चीज़ें जो है देखने के लिए मिल जाती है।
Your Wi-Fi call. Learn. You can now use your passkeys to sign in. Dialog. You can you can now use next time you sign into Google on this device, you'll use your fingerprint, face or screen lock to verify that it's really you signing into your Google account.
ठीक है, अब यहाँ से हम बैक करेंगे,
Passkeys. Web view. Automatically created passkeys.
अब देखते हैं।
Protect your account.
अब इसने बता दिया automatically create your pass keys, ऐसा इसने बता दिया।
Recent. Protect your account.
हमारी जो फ़ोन के लिए जो पास कीज़ है वो क्रिएट हो गई है।
Password changed. Recent security activity.
अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग,
Password changed. Review secure. How you sign it.
यहाँ पर पास कीज़ के बारे में देखते हैं पहले।
Pat recent. You have sec- protect your people and selected. Secure data and review secure.
Secure passkeys. Password. Passkeys. Start using passkeys.
ठीक है, तो यहाँ पे जो है आपको ये बता देगा कि आपने कितनी जो है पास कीज़ आपने फ़ोन के लिए बता बना रखी है, या फिर जो भी आपको ऑप्शन है सारे जो है यहाँ पर बता देगा।
Password. Last Google prompt. Pass.
इजीली आप ये देख पाओगे, इजीली जो है आप ये आ, सारी चीज़ें जो है देख पाओगे, इजीली आपको पता दे पता चल जाएगा कौन से फ़ोन में जो कितने फ़ोन में जो आपका अकाउंट login है।
Google Play. Google account. Password. Last check. Passkeys. One passkey.
अब जैसे मान लीजिए हमारा ये अकाउंट एक ही डिवाइस में login है, तो बताएगा देखिए यहाँ पर
Secure. Passkeys. One passkey.
पास की वन पास की, क्योंकि हमारा ये जो अकाउंट है ये सिर्फ यही इसी एक अब फ़ोन में login है। अगर मान लीजिए मेरा कोई अकाउंट तीन फ़ोन में साइन इन है तो यहाँ पर बताएगा थ्री पास कीज़, है ना। अगर कोई अकाउंट दो फ़ोन में login है तो बताएगा टू पास कीज़। तो ये इस पर्टिकुलर डिवाइस का एक पास की जो आपकी हार्डवेयर की होती है, जो हार्डवेयर आपका पासवर्ड होता है, मतलब फिंगरप्रिंट होता है, वो आपका स्क्रीन लॉक या आपका फेस लॉक, ये आपके अकाउंट को login करने के लिए यूज़ आप कर पाओगे। तो ये सबको ऑन करना चाहिए, सब लोग आप इस चीज़ को ऑन ज़रूर करो और ऑन करके आपको अब पासवर्ड एंटर करने की ज़रूरत नहीं है। या आप अगर आप पासवर्ड भूल जाते हो तो आपको बार बार जो है पासवर्ड याद करने की या पासवर्ड फॉरवर्ड करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर सभी के साथ शेयर करो। चैनल पे अगर आप नए आए हो तो नीचे जाके सब्सक्राइब बटन पे क्लिक ज़रूर करो और ये जानकारी सब तक पहुंचनी चाहिए, इसलिए आज की इस वीडियो को सभी के साथ शेयर ज़रूर करना है।
Stop.
वो जो जनता की पावर है इस वीडियो के साथ देखने के लिए ज़रूर मिलनी चाहिए। तो जनता अपनी पावर दिखाओ, नीचे जाके सभी को ये जानकारी शेयर करो और सब तक इस वीडियो को पहुंचाओ। लाइक करो, अगर आपको सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर पूछो। मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।